Hello and welcome my dear friends आज जो हमारा MCQs का सेट है वो वेदर एंड कलमेट अब जेंड के पे है In between the lecture आपको कुछ MCQs difficult लगेंगे Like Stamps Classification and Cooper Classification But उन पे हमने detailed explanation प्रवाइड की है So that's why आप इस वीडियो को fully watch करना Now let us start Question first, between which motor range is Kashmir वेरी located इसको हम मैप से देखेंगे Now here we go, Jumoo, Jumoo, Samba and Kutfaa आपकी यहां से पास होते है शिवालिक मुटे इरेंज उसके बाद जब हम 12 मुला के उपर कुल गाम इस साइड में आएंगे यहां आपकी यहां पे lesser हमालयाज जिसे हम कश्मीर वे कहते हैं पीर पंजाल मुटे इरेंज उसके बाद जब हम और अबो आएंगे यहां से आपकी आते है ग्रेटर हमालयाज तो जब और नारफ की तरफ जाएंगे तो यहां पे हमारा आता है करागोरम मुटे इरेंज तो अब हम देखेंगे कि शिवालिक के जो बिलो यह एरे है इसे हम कहते है जमू प्लैनस उसके पाद यह जो एरे है शिवालिक और पीर पंजाल मुटे इरेंज की बीच में इसे कहते है मुटे इरेंज आप जमू और फिर जब हम अब और जाएंगे तो हम देख सकते कि कश्मीर वेली जो है कि यह जो केक्र मारिक करते हैं वह किसमेर लोकेट क्श्मीर का इस सब्सक्राइबisme केक्राइब और टॉपिकल मौनसोन क्लाइमट Q3. Which is the coldest month of Jammu, Kashmir and Ladakh? Q4. During summer season in the city of Jammu and around areas, a cool wind descends from the Shivalik in the night time is locally known as, Q5. The hot dry wind, called Loo, blow in the Jammu region of Jammu and Kashmir in the month of Dash and Dash? Q5. The last day is the right answer in summer, so May and June, before moonsoon. Q6. Moonsoon will come to India, early June, but Jammu will enter in July. Q6. Kashmir region receives heavy rainfall in which season? Q7. In Kashmir, more than 30-40% or 50% rainfall in spring season. Q7. And if we talk about Jammu region, there is maximum rainfall in summer, when moonsoon enters. Q7. Which among the following are the wettest months of Jammu region? Q7. Which among the following are the wettest months of Jammu region? Q7. Kashmir valley possesses a sub-tropical to arctic type of climate having dash and dash? Q7. Kashmir valley mostly, if winter is long and summer is short? Q7. The right answer is C. Q9. According to steps classification of climate region of India, the annual rainfall of north-western region, which includes northern parts of Punjab and southern parts of Jammu and Kashmir is, QA. in fact, the last time just the end of July is. तो इसमें कुछ नाया भी हुआ था तो यह दो कलासफिकेशन मोस्ट इंपॉर्ट होते हैं कलामेट पर तो अब हम देखेंगे जो स्टैंपस कलासफिकेशन है जिसमें नादन वेस्टरन रिजिन को डिवाइड किया है इसमें कितना रेंफॉल हैं बिलोव 200 सेंटिमीटर अभ लायन की जो बिलो है कि यहां इसे कहते हैं उसी इखें आपर इपर हैं माजल परदेश Switch उत्रेफड होगी वो अबो 200 cm होगी इसके साथ यहां पर दूसरा हम देंगे यह वाला यह नार्थ-वेस्टर रिजिन है यहां पर आपके साथन पार्ट साथ जुमो कश्मिर और पंजाब क्या कुछ एरिया आता है इसमें जो रैनफाल होगी वो आपकी बिलो 200 cm होगी इसके बाद हम यहां पर आएंगे थर्ड पर तो राजस्तान और कुछ पार्ट है गुजरात का इसे कहते है एरिड लो लैंड यहां पर जो रैनफाल होगी वो एबो 40 cm होगी उसके बाद हम यहां पर आएंगे मिडल में मौडरेट रैनफाल होगी यहां पे इसके बाद कुछ वेस्टरन पार्ट आप यूपी आता है तो यहां पे जो रैनफाल होगी वो 40-80 cm होगी इसके बाद हम यह पार्ट नव जो आता है आपके इस्टरन पार्ट साथ यूपी उसके बाद सिकिम आता है उसके बाद पार्ट आप आर नाजल पर देश आता है इसमें जो रेङलेबरन्फाल होगी वो बीडस वाले इस वाले अरिया में इस वाले जोन में आएगे यहां प़े मधवेंड आएगा नागलेंड एगा आएगा मेगाले गां फिसrav. फ सिनुन अच्वर. होंगी हेवी रेङलेबरन्फाल वारेगा इसमें जो states आएंगी यहां पर उनमें जो rainfall होगी वो 100 to 200 cm होगी उसके बाद हम देखेंगे थर्ड यह वाला area moderate rainfall होगी यहां पर 50 to 100 cm उसके बाद हम यह वाला area देखेंगे कुन कॉन कोस्ट यहां पर जो rainfall होगी वो over 200 cm होगी उसके बाद हम यह देखिंगे मलाबार कोस्ट केरला में यहां पे रैनफाल जो कि वो ओर 200 संटिमेटर होगी उसके बाद हम लास पे देंगे तामिल नाडू का एरिया तो यहां पे जो रैनफाल होगी वो 100 तो 150 संटिमेटर होगी और किसके वाइसे होगी डिट्रीटिंग मोंट सुनकी वज़े से नौ यह था स्टैंपस कलासिफिकेशन आफ कलामेटिक रिजन तो आप हम नेकस्ट कॉशन देखते हैं नौ इसका आफ सिक्तिन शर्ट उठा सकते हैं आफ एक दो बार इसको रीड करना तो यह आटोमेटिकल आफ को याद हो जाएगा कॉशन 10 एकॉपर्स कलामेटिक रिजन आफ इंडिया दा हिली पार्स अब जुमेंट कश्मीर हाज बिन शोन आज पोलर टाइप यह राइट हैं अगर पोलर टाइप तो टंट्रा टाइप भी होगा हुमर्ट कंटिनेंटल विट सिवेर एंड मोईस्ट विंटर एंड शॉर्ट समर यह भी राइट है तो इसका राइट अंसर है आल अगर आपको Stampar Scholars किुर्फ केशन पे short lecture पे जाएं आपके अ क्यों में पाम ने इंडिया को डिप्रिंट्ट डिवाइड किया एंड उन परटिक्रिंट्रोर डिविट्नेंस को कोड लेस्टर से मेंशन किया नो फॉर एक्जम्पल अगर हम साउधन देए वेस्टरन वेस्टरन गार्ट्स वाला पार्ट तो यहां पे इसको नाम दिया गया इसका मतलब यहां पे जो कलमेट होगा वो मौनसून टाइप होगा एंड शॉर्ड ट्राइ सीजनर्स होंगे इस वाले एरिया में इसी तरह से लदाग की स्केटेगरी में डॉला दिडिड़ ड्राइड इस तरह कशमिर क कश्मीर को इ उत्राखन को इटे ऐसे यहां पर बीएस अजबलो और इस वाले वेस्टर इस्टर पार्स को एस केटेगरी में डाला जो भी एक्जाम हुआ था केस का उसमें क्या आपको मैप दिया गया था उसमें आपको और और उन्होंने में दिया इस वाले अरिया को और देदीया कुपर ने इस वाले को और को और से इस वाले को और से को और से मेंजिन किया इस से क।श्चिंद अभी रिसेंडली केस में आया था Q2. The Utah of Juman and Kashmir Receivers Heavy Random and Sunow in winter due to Western Distribences वेस्टेंटेंस कहां से आते हैं? मेडिटेटेंट सी से Q2 January is the coldest month in Kashmir Valley which is locally known as the period of चलाइकलान 20 December 20 December से लेके 30 Jan तक होता है चलाइकलान is a dash period of harsh winter तो कितने दिनों का होता चलाइकलान अगर हम 20 December से 30 January तब तो 40 days का होता है तो इसका right answer है 40 days Q13 On the basis of temperature and precipitation a year in Kashmir Valley is divided into four seasons winter, spring, summer and autumn now the autumn season starts from dash to dash देखो November to Feb आफका होता है winter season उसके बाद March to mid-May आफका होता है spring उसके बाद mid-May से mid-September आता है summer season उसके बाद mid-September से October तक आफका होता है autumn Q14 in Kashmir Valley which of the following season is locally known as Harud basically Kashmir में क्या कि हमने year को six seasons में divide किया और हर एक season two to months का होता है अब हरूद local language में किस season को कहते हैं? autumn को winter को हम कहते हैं spring को कहते है summer को कहते है इसके बाद summer को कहते है इसके बाद आफका अगर हम ice cold जो चलाए कलान के पीड़ों से हम कहते हैं question 15 accepting to the jumu planets the climate or the greater parts of jumu and kashmir resubles to which parts of the temperate latitude temperature नहीं यहां पे temperate latitude होगा देखो जो jumu planets है उसको छोड़ के देखो जो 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 में हमारा humid subtropical होता है humid subtropical humid subtropical उसको छोड़ के जो अधर पार से वहां पे होगा फिर montaneous and continental climate तो इसका right answer है question 16 monsoon arrivals in India approximately in India में आता monsoon early June question 17 the amount of dash present in the atmosphere is called humidity humidity किसे के थे हैं amount of क्या होगा atmosphere में atmosphere होगा water vapors question 18 which of the following forces is responsible for the deflection of wind parameters normal path centripetal forest तो जब कोई object circular motion में होता है तब वो centripetal forest होता है उस ताम पे उसके बाद graveyardation forest हम जानता है applied forest तो इसका right answer है corolleous forest जो अपने जो विंड़ोज को अपने नवर्वर पास से deflect करता है कुछ सा forest यूज होता है corolleous forest question 19 in which latitude of tropical areas are monsoon experiences देखो यहां पर latitude की बात कर रहे हैं अगर हम पहले देखें 20 degree नारत and 20 degree east यह रहा आपका फर एक्जाम्बल नारत तो यह रहा east तो ऐसे तो latitude बनेगा है नहीं latitude हमेशा ऐसे होते हैं तो ऐसे कुण बनेगा 20 degree नारत 20 degree माला नारत अन 20 degree south यह आपका बन गया जिसका right answer यह होगा so 20 degree नारत and 20 degree south में हम क्या करते हैं मून्सून जो है वो experience it करते हैं यानि जो मून्सून है वो हम महासूस करते है कब 20 degree नारत and 20 degree south में question 20 latitude wise कश्मीर कॉनस्पांडस तो विच आफ दे फालूइंग प्लेस इन दे वर्ल इसलामबाद दमस्कस इंसीरिया मुराकु देख सकते हैं अरू हम देख सकते हैं कि यह हमारा रहा रहा जेहन के उसके बाद यह रहा असलामबाद तो कुस क्से भी है इसी latitude पे अब हमें देखना है कि इसी latitude पे क्या मुरा को भी आता है तो यह रहाफ का मुरा को भी इसी latitude पे हैं तो यह तीनों जो है कोरस्पंड करते हैं कश्मीर को नाव इसका आंसर होगा आल Question 21 Which of the following lakes of Kashmir is the source of water supply to Srinagar City तो इसका राइट आंसर है हर्वान लेक यह water source of water supply Srinagar City को Question 22 The climate of southern part or planned part of Jumbo region is a plus two तो इसका राइट आंसर है Jumbo Plans